हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें दबाएं का अक्सिडेंट हुआ था क्या हो गुनार? तब्यात थीक है नापकी? तुम तमेशा आप शगुन वाली बाते क्यों करती हुं मुझसे? तब्यात पूछने में कैसे आप शगुन कुनार? आप युँ नागचड़ा के शो-शो कर रहे हैं तो क्या पूछन अफर्ज नहीं बनता मेरा? एक मिनिट, एक मिनिट, कुछ कुछ जलने की बदबु आ रहे है ए भगवान क्या हुआ क्या हुआ मैं भूल यह कैसे यह काम तुमसे थीसे नहीं होता है टेबल साफ करने के चकर में ध्यान ही नीरा यहान रहता कहा है आज का तुमारा कुछ नहीं बोल रहे है आज से पेले कभी ऐसा हुआ है क्या आज पेली बारी हुआ ही है पता है दूद का इस तरह से उबल के गिर जाना मतलब कितनी बड़ी मुसीबत को तुमने दावत दिये जरूर कुछ अनोनी होने वाली है यह बगवार खुनार यह से बंद विश्वास है कोई अनोनी नहीं हो तुम चुपरो जबान मतला मुझसे तुम्हें पता है गरतपुर वाली आंटी के वहां भी एसा ही हुआ था सुबे सुबे चाही रखी थी दूध चुसे इपर गिर गया उस दिन उसी दिन शांक को उसके बेटे के एक्सिदेंट पर मौत हो गै खुनार वह एक्सिदेंट गारी बाली की गद्की से हुआ था गारी बाली ने सामने से तक्क्रमाली थी हुसे बस, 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 यह सब कुछ नहीं सुनना चाहता हूँ. अब बगवाद, अब तो मैं उपर वाला ही बचा सकता है। बता नहीं क्या नहों नहीं होने वाली है। अब बगवाद, एक तू दुबन ले से, इतना बड़ा बवाद। कुछ समान के काम करना, कोई समान न टूड़ जाए। आपको बस समान की पढ़ी है ना कुनाथ, इस घर में मैं भी रहती हूँ, मेरी को चिंता नहीं। तुम हर बात को उल्टे तरीक से के समझती हूँ हूँ, हाँ? तो कल रात को दूदूबल के गिर गया था, इसलिए बोड रहा था कि आज थोड़ा समान के काम करना, यह तो फिर से कोई नुकसान हो जाएगा। कौन सा नुकसान होँ है कुनाथ? नुकसान के अगर इतनी परवा है ना, तो खुद काम कर लिया हुरो। पस। तो खुद कर लो, तो कुछ बता नहीं बेकार है, कुछ समझा नहीं बेकार है। क्या हुआ? ओ मैं गॉड यह तो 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 बोल रहा था कि समान के काम करो। मैंने कुछ नहीं किया कुनाथ, मैंने बुस पात लगाया और यह गिर के आजुए क्या हो रहा है यह सब? दो दो अनहोनी हो गई है इस गर में अब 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 आही इस गर में आकर ही रहेगी अब अनहोनी को अब कोई नहीं रोच सकता कि इतनी बार कायन से कि कपड़े सुखाने का स्टैन लिया है लेकिन कानों पर जोई नहीं रहेंती हमेशान विश्वासों में फसे रहेंगे यह करने से यह हो जाएगा वो करने से वो हो जाएगा को अजूवक सकता है कुल शाय को वो हमेशा झाल झाल कि अदर किधिर दे रहें आज जाने देना है सामन बेशना है अगार बाहर बॉर्ड नहीं बड़ा थेरी वाला और चेल शुमान को अंदर आना मना है अठी जाओ तो कहा जाओ अफिस में गुछने नहीं देते हैं स्कुल में बेशने नहीं देते और यहां पर तुम लुद्स ने सेक्रेटी वाले बिल्डिंग के अंदर चाने मी देते बहुत देखा तुम देशे चारेफादमी बाहर कहां जाकर बिटो आपना स्थामन हॉआँड अट्योफची अट्योफट बाहर किसके पास फूल आए से किस्क निया फैल किसी ने इसके हसमढ़न को बुलाया है क्या कि बाशीन इसकी सब्सक्राइब क्या मैs प्रेख वो जो मुड़कता है अ करकेक तर यह रिबैंस हुआ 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 तर जैसे घर्जबस जो जो एक के लिएंस जैसे घर था हुआ है जए हुआ है तूर बेरी बैंट का गूड़ है, उसकी मौन अपर नहीं वही है तूम क्या कहरी हो रही या? अच्छान कुपर से नीचे गिरिये हो तू कैसे कह सकते हो कि एक्षिन नहीं है? यह ता सी आड़ी कोई बता लगाले दो कि मोग गिरे है या कि लाड़ी कोई यह जाड़ा सर यह नादाने सर बेहन की मौत के घंबे कुछ भी बूले जारी है सर हाँ समझ सकते हैं बेहन की मौत का दख्का लगाई तो में दख्का नहीं लगाई सर में तो लूट गया सर इसके मगिरम में कैसे जिन्दा रहूंगा सर वैसे सुधा उपर से गिरी कैसे सर बालकनी में कपड़े सुखा रही थी बालकनी में कपड़े सुखा रही थी सर सर लगता है सर के बल किरी होगी फार से पिसल के गिर्थी तो पे टोट जाते है जटके में आके गिर गई मतलब सर यह नीचह गिरी इसकी बॉड़ी को हवा में पलटने का मौका ही नहीं मिला होग कि दो चार सेकंड में कैसे पलट जाएगी बॉड़ी गिरते समय से निचे ही था इसका अभी जीत मुझे तो लगता है सुदा को किसे ने धक्का दिया अलकनी से एक बात बताओ कि जब सुदा निचे गिरी तब तुम का थै सर में घर में इता सर मेरी वार जाट दिन अज केसे गिर करें यह सबज गई हुरीआ एक अनोही है अनोही हम ने मता है सुदा को अनोही के बारे में कैसी आनोही सर जिस गर में दूद 자신 oppose अब जिस गर में अप्शकुन होते है उधर नहों होती है है सर घंटाद आप खड़ा मत करो सबसक्राइब अप्शकुन एक कुछ यह सब्सक्राइब करेंगे हाँ सब्सक्राइब किसी चीज को पकड़ने की कोशिश की होगा इसने और सर इसके नाखुनों में खाल फसी हुई है दिखाओ जारा यह देगा इसका मतलब है उपर वहाँ पर कोई तो था जरूर कोई तो जरूर था वहाँ पर तो फेर उसे खरोच पी आई होगी दो अपना हाँ दिखाओ आद दिखाओ आद दिखाओ वहाँ दिखाओ क्या है कल शाम को चोट लगए थी सर अच्छा चोट लगे थी यह अपनी बीवी के नाखुन लगे थी उपर से धका दे दिया हो सर मैं अपनी बीवी को क्यों मारूँगा सर सर उनके आपस में रो जगड़े होते थे तो वहाँ में गीड अलना बंद कर सर सर पती पतनी के जगड़े तो हर गर में होते हैं सर इसका मतलब यह तो नहीं के हर आदमी खुन कर देगा इसे पैचानते हो सर यह तो सुधा दीदी के जैकेट का कपड़ा है यह इसका नहीं है नहीं सर तुम्हारा नहीं है अगर यह सुधा दीदी के जैकेट का टुकड़ा है कपड़े का तो फिलो उसे के हाथ में कहां से हाया कैसे है सुधा के हाथ में क्यों सर मुझे नहीं पता है सर जाएकर इन कपड़ों में नहीं है जाएकर कपड़ों में नहीं है चाहिद उपर कहीं फस गई है अगर उपर फस गई है तो चलो उपर चल के इनका घर भी देखते और वो बालकनी जहां से बेचारी सुधा नीचे गिर गई जाएकर नहीं है सार्षेश कुनाल नहीं छुपाया होगा बेचा पर आच नहीं है आथ कुनाल शुदा के यकित्तान सर मुझे सच में नहीं पता है सर पता नहीं है जाए रूड़ो ज़रा कर में अच्छी तरस देखो कहां परे जाके तुम्हें पता कैसे चला सुदा नीचे गिर गई यह सर वाचमन न फोन करके बता है था सर वाचमन ने इस से वाचमन बिलराओ जी सी घुमने सुधा मैडम को नीचे किछर्टे हुए देखा। गिरते विए नहीं देखा साफ। जए है कीछ सुनाय पड़ी भाग के जाकर देखा कर देखा। मैं ईससमे बेलकोनी में कोई था? किसी को देखा तुमने? ये कोनल साफ नहीं साफ। सर्, कि यहांगें बड़ी अचीब बात है पालकली में भी जैकेट नहीं, घर के अंदर भी जैकेट नहीं सुदा जहां पर गिल पड़िये हो और भी नहीं बल्कि उस जैकेट का फटा हुआ टुकड़ा उसके हाथ में है तो फिर इस जैकेट गई तो गई कहा सर, हमने सुधा की लाश को फॉरेंसिक लैब में बेज़ दिया है और उसके नाखुनों में जो खाल मिली थी, उसका सैंपल भी बेज़ दिया सर कुनाल जी फॉरेंसिक की रिपोर्ट आने के बाद तो तुमारी मुश्किले और भी बढ़ेंगे यहाज कैसी? शाब जी पासवाला घर में फार्णी चर्ग काम चाल रही है ओ तो शायद इन काम करने वाले ने कुछ देखा हूं हाँ, देखते हैं क्या हुआ साब? असपास तुमारे इतना कुछ होआ है तुम्हें पता है भी या नहीं? साब, शाम तक काम ख़तम करके दे रहा था तो बाहर के आ हो रहा है बिल्कुल ध्यान नहीं वाजू के गर में जो हुरत रहती थी उसका किसी ने खून कर दिया है कैसे हो गया खून साब? वैलकोनी से तक्का दिया है किसी ने उसे तुम लोग ने देखा है किसी को थक्का मारते? नहीं साब, हम लोग तो अंदर ही काम कर रहे थे बाहर क्या हो रहा है पता ही नहीं तुम में से किसी ने कुछ देखा? नहीं साब, नहीं नहीं देखा क्या तुम्हारे आला और भी कोई था तुम्हारे साथ काम करने वाला? सर, आज तो हमी लोग काम कर रहे हैं, वैसे एक लड़का और था, हमने उसे भगा दिया भगा दिया? क्यों? फालतू था सर, किसी भी काम का नहीं था हूँ हाँ को वो? सर, वो भोलू का भाई था सर भोलू का ओन है? साब, वो हमार साथ ही काम करता है आज उसकी तवेद करापती तो उसने पने भाई को भेज़ दिया साब, कोई भी काम ठीक से नहीं करता था वो बोलते कुछ और और करता कुछ और था मतलब, अरे साब, इस दिवार पे छेद करने को बोला था उसको और इस दिवार पे छेद कर दिया उसको जी साब सर, यह दे के साब माई गोड यहांसे तो सुदा का पूरा गर दिख रहा है सर सर, ठेक इसी दिवार के पीछे हमारे गर में मीरर लगाओ था सर और वो मीरर गेर गया था और अपशकुन हो गया था सर बिलकुर उस तरह मेरर लगाओ था तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि किसी ने जान बूज कर यह अपशकुन किया है वो सक्ता सिर्ण मौत को अनहोनी करने के लिए क्या हों थैत你好.. सर.. cicó क्यू देख रहों सर.. सर मैं सच कह रहा हूं सर.. मैं निरदोश हूं सर मैंना कुछ नहीं किया सर.. मैं सच बूल रहा हूं सर.. हो सकता है.. नहीं किया.. किसी सक करवाया हू 먹.. इस जो.... पता चिल जाएगा.. बोलु का एड्रस देना आमें, अध्याद, चार, इस भुलु के भाई का स्केच बनवानो, यार भुलु, कुछ काम धाम बताना, ठाली बैठे बैठे तंग आगया हूं, यार, तु क्या काम करेगा, तुझे तु कुछ आता ही नहीं है, यार, भुलु, वो जो तु लकडी का काम करता है, उसी में मुझे अपने साथ रख ले, नहीं भया, नहीं, वो काम तुस्से नहीं होगा, लकडी के काम में, बहुत बारीकिसे काम करना पड़ता है, अगर मैं अभी भी सीखना चाहूं, तो सीख सकता हूं ना, देखो भई, वैसे तो सीखने की कोई उमर होती नह हाँ साहिब नमस्ते, बोलू बोलता हूं साहिब, हाँ साहिब कल आजाएगा आपका सामान, हाँ आपके खड़ पर छोड़ कांगे साहिब, जी साहिब, हाँ साहिब याँ याँ अब साब, कुछ बता है इन लोगों ने कि ए एक्सरीम हुआ कैसे? नहीं सार, इन उने हॉस्पिटल आने पेले ही दम तोड़ दियता है शायद वो लड़का जाता है, यही लेके आये था नहीं आपर यह आपको पता है कि यह एक्सिडेंट हुआ कैसे? यह एक्सिडेंट नहीं है सर, इने तो जान बुच के उड़ा है कैसी ने पिछे से गारी आई और सिधे उड़ा के निकल गई यह आदमी कुन? यह भोलू का भाई है भोलू का भाई? अगर तुम भोलू के भाई हूँ, तो फिर यह कौन है? मैं उसे नहीं जानता हूँ यह आदमी तो भोलू का भाई बनके काम पे क्याता है? जहां भोलू काम करता है वगोल eleven more of Elvis मतलब भोलू की तब्यत अुव्यतक्त कुछ खराब नहीं थी उसे काम पे आने से किसीने मना किया था और यह सब खोनी की प्लानिंग होगी उसीने बोलू को मना किया होगा अच यह भोलू का मोबल का है अवस्पिटल के ऑफिस में जबाया काजले कामकर बता करो कि भोलू को किसने फोन किया और कहां से सब मिश्र कुनाल इसे पहजनते हैं नहीं सर कौने सर ये श्राद इसी आप्मी ने तुमारी वाइफ सुधा का खोन किया है मन सर मेरे फैफ सुधा की इसके साथ क्या दुश्मनी हो सकते थी दुश्मनी इसके नहीं किसी और की भी हो सकती आपको किसी पर शक है मैं किसी पर क्यो शक करूं सर मेरे बीवी काम ही ऐसे करती थी मना करने के बाव जुद्धी अब शगुनों वाले काम किया करती थी यह लो सर्फ तर चुरू हो गया यह यह व्यक्षान देना बंद करो अंद विश्वास पे भरोसा करना बेवकुपी होती है तो सर्फ आप भी पता ही है सर्फ कैसे मरी मेरी बीबी सर्फ जिस नंबर से भोलू को फोन आया था उसका पता चल गया है काँ श्रिया फार्मसोटिकल्स का अगे ठीक है मिस्टर कुना यह सर श्रिया फार्मसोटिकल का नाम सुना आपने हाँ सर मेरी वाइफ के एक दोस उदर काम करती है सुदा की दोस्का नाम क्या है शिल पार दोनों के कैसे रिलेशन है वो सब तो मुझे सब पता नहीं है सर पर दोनों अच्छी दोस्ती आखरी बार कब मेरे थी यह लोग पर्सो सुदा उससे मिलने गई थी सर मैं खुद उसे फार्मसोटिकल कंपणी में छोड़ने के लिए गया था और पर्सो सुदा ने किया कप्रे पहने हुए थे मेरा यह मतलब है कि क्या सुदा ने वही जैकेट पहना हुआ था? आहां सर पर्सो उसने वही जैकेट पहना हुआ था सर सुदा के मौत की वज़े उस जैकेट में ही छुपी होगी शिल्पा बारेस करो सर मेरे ही नाम शिल्पा है आप श्रिया फर्मसोटिकल कंपणी में काम करती हैं? जी हां करती हैं सुदा पर्सों आपके साथ थी? थी मंगर बात क्या है? शिल्पा जा आपकी दोफ सुदा का खून हो गया है खून? अगर कैसे? किसी ने धक्का दिया था उने धक्का? किसने? वही जानने आया हम लोगा हम अब मुझसे क्या जानना चाहते हैं? मुझे क्या मालूम? आपको सब कुछ मालूम है क्योंकि सुदा के खून में आपका भी हाथ है मेरा हाथ? लेकिन लेकिन मैं क्यो मारूँगी उसे? जाकेट के लिए तुमने जाकेट के लिए सुदा को मारा है आप लोग क्या बूल रहे है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कौनसी जाकेट? कैसे जाकेट? चिल्पा जी हम उसी जाकेट की बात कर रहे है जिसे पहन के सुदा दो दिन पहले आपसे मिलने आई थी याद केजिए जैकेट पहन कर दो आई थी लेकिन मुझे उस जैकेट के क्या सरूरत है? मेरे पास तो बहुत सारी जैकेट है मेरे कबड में क्या जला जरन का कबड चेकर करना? सब अचा वैसे सुदा उस दिन आपसे मिलने क्यों आई थी? हम साथ में शॉपिंग गहते कमपनी के अंदर या कमपनी के बहार कोई ऐसी चीज हुई जिसे देख के आपको कुछ अजीशा लगा? उस दिन हम थोड़ी देर के लिए कौफी पीने बहार गए और जब लॉट के आके देखा तो कमपनी में ताला लग चुका था उसमें ऐसी अजीब सी बात क्या है? वह सकता है ओफिस बंद करने का टाइम हो गया? ओफिस बंद करने का टाइम नहीं हुआ था पूछा तो पता चला कि तलाशी हो रही है तलाशी क्यो रही है? शाहिद कुछ चोरी होगी नहीं था सुर, वह जैकेट नहीं मिला जब आप दोनों कॉफी पीने गए थे तो उस वक्त सुधा ने वह जैकेट पहन रखी थी? नहीं सर, जैकेट तो अंदर ही रखी थी ओफिस में चेयर पे मतलब जब ऑफिस में चोरी हुई थी तो चोर ने वह चोरी का सामान निकालकर उस जैकेट में डाल दिया अगर सर, ऐसी क्या चीज हो सकती उसमें जिसे हासिल करने के लिए सुधा कूं कर दे किसे ने? खाजर, कुछ ना कुछ तो है जो बहुत इंपर्टन था और वो अभी उस चेकेट में चुपा हुआ है सर, यह है साहब का कमरा आप लोग जारा दो मिनिट यही रुखिये, मैं साहब से पूछ लेता हूँ पूछ लो, उनको बोलो के कुछ CID वाले हैं, आल चाल पूछने हूँ उनका जी सर साहब, सी आडी वाले हैं आपसे मिलने हैं साहब, कुछ बोल रहे नहीं है, साहब जो राटा जी स्टर विलास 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 किसने, किसने मार डाला मेरे साहब को तुम तो यही पे थे ना, हाँ जी मैं यही पे था, मैं बाहर बैटा हुआ था, मुझे पता नहीं साहब को किसने मार दिया अफिस के बागी के लोग कितने मजे गए यहाँ सब लोग छे मजे के आसपास चले गए थे साहब और सब के जाने के बाद कोई आया था यहाँ पे इंसे मिलने के लिए कोई नहीं आया साहब कोई भी नहीं इसे के चीखने चिलाने के आवाज सुनी तुमने इसका मत्तब है विवेक, खुनी विलास के कोई जान पाइजान गई था, जिस पे विलास को कोई शक नहीं था, उसने चाकु निकाला और अचानक इसके चाते पे खुप दिया. सर कहीं ये खुन उस चोरी की वज़े से तो नहीं हुआ है, जो यहां हुई थी. तीन दिन पहले यहां पे किस चीज की चोरी हुई थी? सब वो तो किसी को भी नहीं मालूम, सिर्फ विलास सार और करन साहब ही जानते थे बस. करन साब, ये करन कहुँ है? इस कंपनी के दूसरे मालिक है वो. हाँ, साब. उस दिन इन दोनों के बीच में जगड़ा भी हुआ था किसी बात को लेकर. जगड़ा हुआ था? जी. और ये करन आज किते बज़े निकला उफिस से? सबके साथ ही निकल गए थे. वही करीब छे बज़े के आसपास. से बज़े के आसपास. आसपास. ऐसे कौन से चीज़ है जिसकी चोरी की बात इन दोनों ने किसी को नहीं बताई. और फिर दोनों के बीच में छगड़ा हुआ. और फिर राज ये है. विलास का खून. पर इस खून के पीचे करन का हाथ तो नहीं है. पर दोनों कोई नहीं है. चारो तर बंदेरा है. तो नहीं है कोई है? आप लोग करन सर से मिलने है है? तुम कोई है? मैं हर्ष. उनका असिस्टेंट. तो तुम भी श्रेया फार्मसोटिकल में काम करते हो? जी. तो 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 यहां बहार क्यों खड़ा? मुझे करन सर का फोन आया था उन्हें मिलना है. इंफेक्ट मो तो पूने निकल गया था. बिज रास्ते से मुझे वापस आना पड़ा. तेकिन यहां आपर आकर देखा तो उस तो आल मुझे भुला के पता नहीं कहां चलेगा है. घर बंदे. अच्छा? कबसे खड़े हो यहां पर? अब यह आओं तो. कहां के होंगे कुछ अंदाजा है? सॉरी. मोबाइल फोन तो होगा ना उनका? जी. प्लीज. वसे कुछ फायदा नहीं फोन करके, मोबाइल बंद होंगा. मैं कईबा टाह कर के देख चुका हूँ. ठीक है. थाक है करन का फोन बंद करके कहां बैठा हूँगा? अरे पुनिय से साथ सतर किलोमेटर गाड़ी चला के लाया है तो गाड़ी गर्म होनी चाहिए थी. अमर कार का बॉनेट तो थंड़ा है. चूट बोल रहा ही है. मामला कुछ और ही है. सर, इस करन का फोन बंद दा रहा है. ठीक ह अब भी बाद में. फिर कभी आखे मिल लेंगे. चलो बेठो. सर, वो कहां जा रहा है, सर? खिल, तुम्हें मेरी तरह बनना है? तो हालात और मौका देके मुझ खोला करो. अब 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 तो बता दे. तुझे जिन्दा जाने की नहीं जाना यासी. पूरा घर खंगा लिया मैने. लेकिन तेरा वो फॉर्मूला नहीं होता ही नहीं. सुन. ए! मैं और इंतजार नहीं कर सकता. वो फॉर्मूला दिखने भी नहीं बाला तुम लगों को. चाहिए तुम लग कुछ भी कर लो. सुनत, रस्ती जल गई. मगर बल नहीं गए अभी तक. इसने मढने की सोच ही ली है? तुम मारी देते है नहीं से? अभी तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा. जब मौस सामने दिखती है ना, तो अच्छे अच्छों की पैंट गीलेगा. तुम्हें लगा मैं जूट बोल रहा हूँ? पड़े! सेरी! जडी! अज़ जजब हूए एक राव एक कर एक रे एक रहा है अजब है बुँआई ख़ साफ। आप ख। आप चन्च चन्च चाल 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 सीरी को बेवकु प्रॉख समझातों है सर इन लोग को छोड़ना मत सर ये लोग लाखो लोगों की जान लेना चाहते हैं किसे बोल रहा है कुछ नहीं बेरा सकते हैं और जिसकी मौत आई है उसे मन आई पड़ेगा तुमाग खराब है तुमाग के सामने खड़े हो कर मौत को धंकी नहीं रहा तुम धंकी नहीं है अखिकात है अखिकात ये देख टिकेट और वीजा के कागद आज रात नौ बजे हम लोग अमेरिका भाग जाएगे ये फ्लाइट के टिकेट और वीजा ये अमेरिका का नहीं है बड़ी हवेली का है सोच लो अगर हम लोग ठीक नौ बजे फ्लाइट में नहीं बैठे और हमने फोन नहीं करा तुमारा एक आदमी वो जहर उस पानी की पाप लाहिं मिलादेगा धंकी नहीं है ये लाखो लोग मारे जाएंगे कर दॉर का प्रेपर में देखने नखा और तूम स्यर की वाले ही पहसो गए ये सच कह रहा है सर ये सच कह रहा है इन लोगों के पास वोट जहर है जो ठोड़ा सा पानी में मिलाने सर लाखों लोग की जान जासकती है मझर सर ऐसे कोई बना नहीं यह गल्ती मुझ सही हो गई थी यह नहीं वो जहर बनाया सर अगर तुमने वो जहर बनाया क्यों? सर बनाना तो नहीं चाहता था मुगर बन गया लेकिन उसके बाद मैंने वो जहर डिस्ट्रॉय करने की बहुत कोशिश की लेकिन विलास ने मुझे रोक दिया विलाज ने क्यों रोका ? सर क्योंकि विलाज चाहता था कि हम अज फूल दिखुर पर और रिसर्च करे वो चाहता था कि उसे और मात्रा में बना कर मार्केट में उतारे लेकिन मैंने ऐसा करने से मनाकर दिया सर तो फिर वू जहर अनगे पहुदिए पास कैसे ? वार्की है तुह यहागे खड़ा है एजया, फॉर्मॉला लेकारा जयो कर वो फॉर्मॉला ने देगा अगर फॉर्मॉला इनके हाथ लग गया तो यह लोग उसका गलत इस्तिमाल करेंगे चाहिए कुछ भी हो जाए लाको लोग की जान बचाना हमारा फर्ज है जी सर अर्वे तुम यही करन के साथ रहो तब तक मैंने हैरपोर्ट छोड़ दो मगर सर हम इन लोगों पर यकीन कैसे करें फ्लाइप में बैटने के बाद भी अगर इन लोगों ने उस आदमे को फोन ने किया तो वो तो पानी में जहर मिला देगा यकीन करने के अलावा तुमारे पास और कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है सब्सक्राइब इस्पेक्टर यह गण यहाँ पर रख दो अब इसकी ना तो में ज़रूवत है ना हमें अपनी गंद भी लग दो इस्पेक्टर चौने अब यह तो कहा लेगा रहा है? अब अब जाने का शॉटकट है यह है अब जाने का शॉटकट है यह है आदा गंटा तो हो गया है ताइम पर पॉशेंगे ना? अब जाज तो तो टेंशन के लेता यार यह तो CID के जिम्मिदारी है अब जाएट के अंजर तक बैठा के आएगा यह है लेकिन मुझे तो इन CID वालों के चेहरे पे बिलखुल भी टेंशन नजर नहीं आ रहा है तो CID का बात्दूर तफ़ाई है ऐसे ही थोड़ीना टेंशन आएगी इससे करन जी आपने उस आदमी को देखा है जो पानी में जहर मिलाने वाला है नहीं सर्थ फिर आपने ऐसा क्यों का कि ऐसा एक आदमी है क्योंकि उपनाने फोन पे एक आदमी को कहा था तयार रहना कितने बजे हैं? यह कोई पाने साथ बजे? कितनी दिर बात की थी? लगबख फंद्रा सेकेंड हलो, हाँ देखे, मैं C.I.D. से बात कर रहा हूँ एक एमरजेंसी है प्लीज आपकी मदद चाहिए लाखों लोगों की जान घत्रे में है पाने साथ बजे के आसपास उपेंदर नाम की आदमी ने किसी को फोन किया था और लगबख पंद्रा सेकेंड बात की थी जी, जल्दी से पता लगाना है कि उसने किसको फोन किया था और वो आदमी इस वक्त है कहा? आट दो बजा है अभी तक फोन नहीं आया लगए झाल झाल परिष्टे परिष्टे तो लोगों को उपर लेकर जाते हैं तू तो आज खुद मौत के मुवन फ्रस किया है जाए बढ़ाए डिए मैंके कुछ नहीं गया मैंके कुछ नहीं गया मैंके कुछ नहीं जहर मोलाएगा जहर में गया अर्ट बच्काई अर्ट, कहा भी गुमारा है में तुम्हें क्या लगा, यह मैं तुम लोगों को एरपोर्ट लेकी जा रहा हूँ, अमेरिका जाने के लिए, हाँ, अब भारेंगे, अब करोडो लोग मरेंगे, कोई नी बचातकता हूं को मननते हैं, अर्श तो पोल लगा करणे कि लिए, भारेंगे, कोई रहा हूँ, पोल लोगों को लाँचा है तो, लाँचा लोगों को जान लेका तो, हाँ, किसी की जान लेन इसना आजान है? तुछ! आज़! मैं उन सर मैंने नहीं दक्का दिया था सुदा को क्यों? दक्का क्यों दिया सुदा को? सर उसकी जैकेट में जहरवाली बोटल चुपी थी सार वो मुझे नहीं मिल रही थी इसलिए वो जहरवाली बोटल सुदा की जैकेट में किसने चुपाई थी? अर्ष ने चुपाई थी, सर सर जैसे ही मैंने वहां से बोटल चुराएगा वह बवाल बच्किया सर अरे अब तो बता दो किसने किया ये आज तक तो इस कंपनी में कभी चोरी नहीं हुई अब ये भी शुरू हो गया यहां पे अभी बता देगा तो बच जाएगा नहीं तो नौक नी जाएगी उसकी यू प्लीज टाट द चेकिंग सभी की तलाश ही ली जाने लगी सर और मैंने वहां पर सुदा की जैकेट देखी और मैंने वह बोटल सुदा की जैकेट देखी और सब कुछ चैक होने के बाद मैंने वह बोटल निगाने की बहुत कोशिश की पर मुझे मौका ही नहीं मिला और सुदा वह से चली गई तर क्या क्या तुम लोग अज़े सुधा के घर के चक्कर लगाने शुरू कर दिये हमें किसी भी कीमत पर वो जहर की बॉडल चाहिये थी फिर मुझे पता चला सुधा का पती अंध विश्वासी है और इसी बात का फाइदा उठाया तुम में भोलू के फोन करके बोला काम पे मता और उसका भाइबन के वहां पासवाले फ्लाइड में गए काम करने है और सुधा के गर में शीशा कि रा लिए फिर तुम सुधा के घर जहां बैलकोनी में वो कपड़े हैला रही थी उसने वो जैकेट दो दी थी और जैकेट को तंगी हुई देखकर मैं बहुत परुशान हो गया मैंनो उस जैकेट को लोने की कोशिश की तब ही सुधा ना मुझे देख लिया और उसी खीजातानी में तुमने सुधा को धक्का दे दिया हाँ सर वेर विलास को क्यों मात देए वेरास को बारे में सब कुछ बता चरिया था उसने धंकिये दिखिए वो CID को सब कुछ बता देगा इसने उसे भी मारना बड़ा तुनेगारों को भगवान तो क्या कोई भी माफ नहीं करता दो दो बेगुनालों की चानली है कम से कम भासी होगी भासी कर दो